नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पर स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज हम जिस बारे में बात करने वाले हैं, मोस्ट अवेटेड वीडियो जो coolant चेंज करने की है। तो coolant कैसे चेंज करें अपनी गाड़ी में, तो मैं आपको बता दूं इस गाड़ी में coolant चेंज करना थोड़ा डिफरेंट है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है पर थोड़ा डिफरेंट है, पर ये आपके लिए हेल्पफुल होगा, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो सबसे पहला सवाल हमारे दिमाग में coolant चेंज करने के लिए आता है कि इसका ड्रेन वाल्व कहाँ है। तो इस गाड़ी में कोई ड्रेन वाल्व नहीं है, आप ढूंढते रह जाएंगे, कोई ड्रेन करने के लिए मिलेगा ही नहीं। तो आपको करना क्या पड़ेगा, आपका जो रेडिएटर है, दो तरीके हैं इसके मतलब ड्रेन करने के। एक तो लिफ्ट कर लो आप अपने व्हीकल को, उधर से घुस के यहाँ से जो ये पाइप देख रहे हैं नीचे रेडिएटर के जस्ट साइड, मतलब साथ में ये पाइप लगी है बॉटम में, इस पाइप को आपको बाहर निकालना है। तो या तो आप बॉटम से घुस के निकाल लो, दूसरा तरीका ये है कि आप बम्पर निकाल लो अपना। बम्पर निकालने के बाद में यहाँ से आप उसको पाइप को निकाल सकते हैं आसानी से। तो मैंने दूसरा तरीका अपनाया है, मैंने बम्पर निकाला है, क्योंकि बम्पर को खोलने का ऑलरेडी मैं आपको वीडियो दिखा चुका हूँ। वीडियो भले ही थोड़ा लंबा है पर आप याद रखना कि एक एक चीज़ मैंने इसमें समझाई है, पूरा ध्यान से देखेंगे, क्यों coolant के साथ में आप एकदम भी गड़बड़ नहीं कर सकते। तो हमको चाहिए एक ड्रेन पैन, और ये वाला जो पाइप है ना, इसके बारे में बात कर रहा था, यहाँ तो क्लैंप लग रखा है, इस क्लैंप को प्रेस करके इसको रिमूव करना है। तो वो जो अपना प्लास है, प्लास की मदद से इसको प्रेस करके रिमूव कर लेंगे, और रिमूव करने के बाद में अपने को पाइप जो है वो निकालनी है बाहर। याद रखिएगा ये काम तभी करना है जब आपकी गाड़ी ठंडी हो, मतलब बिल्कुल भी गर्म नहीं हो। हल्का हल्का जो है आप पाइप को हाथ लगा के उसका टेम्परेचर जो है महसूस कर सकें, वहाँ जलन ना हो। तो ये पाइप बाहर निकाल देंगे और इस तरह से आपका coolant जो है वो निकल जाएगा बाहर। तो ये मेरा फर्स्ट टाइम है, मतलब फर्स्ट बार में coolant निकाल रहा हूँ मैं। अभी तक मेरी गाड़ी में आज तक coolant नहीं निकला था। तो चार साल हो चुके हैं, हालांकि तीन साल में मुझे coolant चेंज कर लेना चाहिए था, तो मैंने नहीं किया है। और दूसरा देखेंगे, ये ढक्कन को जब लूज़ करेंगे ना, जब सारा आपका ड्रेन हो जाएगा, तब भी आप हल्का सा देखेंगे थोड़ा coolant वहाँ से निकलेगा, क्योंकि वहाँ एयर टाइट रहता है एकदम। ये आपके लिए मैं सेव करके रख रहा हूँ, बाद में आपको दिखाऊंगा कि कैसा दिखता है अलग अलग, जो तीन चार बार जब हम coolant को फ्लश करते हैं तो उसके कलर कैसे चेंज होते हैं। होता क्या नॉर्मली service center में एक ही बार में इसको ड्रेन करके वो मतलब दोबारा डाल देते हैं, वो सही तरीका नहीं है, इसको अच्छे से फ्लश करना चाहिए। तो अभी क्या है, अपने को एक्सपेंशन टैंक, डीगैसिंग टैंक भी इसको बोलते हैं, coolant रिजर्वर भी बोलते हैं, इसको निकाल लेना है बाहर और इसको करना है खाली। ये बहुत टाइम लेगा आपका खाली करने के लिए। आप चाहें तो किसी सिरिंज की मदद से, जो टीका होता है ना, उसकी मदद से भी इसको बाहर निकाल सकते हैं, नहीं तो आप ऐसा उल्टा करके रख दो, धीरे धीरे ये निकलता रहेगा बाहर। उसके बाद में इसको फिल कर देना है फ्रेश वाटर से। अभी जो हम फिल करेंगे ना, फ्रेश वाटर से फिल करेंगे। और याद रखिएगा पानी जो है वो मतलब वो आरओ पानी हो या फिर डिस्टिल्ड वाटर हो, नहीं तो आपका गाड़ी में अंदर जो है वो जंग पकड़ना शुरू कर देगा मामला। तो अभी इसको वापस फिट कर देते हैं। वापस फिट करने के बाद में हम coolant भरेंगे। याद रखना ये जो मैं तरीका बता रहा हूँ ये गलत तरीका है। गलत तरीका मतलब यहाँ तक तो ठीक है, अभी जो coolant भरने का तरीका बताऊंगा, जो नॉर्मल आपने आज तक वीडियो देखी होंगी, जितनी भी वीडियो देखी होंगी, आपके दिमाग में होगा कि वैसे ही coolant चेंज होता है अपनी गाड़ी में भी।
हमारी गाड़ी में बहुत डिफरेंट है coolant चेंज करना और वो क्यों है आपको वीडियो देखेंगे ध्यान से तो आपको पता लग जाएगा। तो मेरी एक गुजारिश है कि इसको ध्यान से देखना। अभी ये मैंने एक फ़नल सी बना ली है अपनी बोतल काट के और मेरा फ्रेश वाटर है एकदम आर ओ वाटर लिया है मैंने। तो अभी इससे जो है मैं coolant भर दूंगा। नॉर्मली ऐसे ही करते हैं लोग, ठीक है, ऐसे coolant भर देते हैं। coolant भरने के बाद में इसमें एयर रह जाती है। एयर को जो है वो प्रेस करके इसको जो होज़ रहता है ना हमारा coolant का, उसको होज़ को दबा दबा के वहाँ से ऐसे ये दबा के एयर निकालते हैं और उसके बाद में गाड़ी मतलब स्टार्ट करके फिर दोबारा थोड़ा सा coolant भरते हैं। तो ये बिल्कुल गलत तरीका है अपनी गाड़ी में। ये देखो अभी मैं गाड़ी स्टार्ट कर रहा हूँ, स्टार्ट करने के बाद में ये ऐसी हालत रहेगी, इसमें एयर है रह जाती है और आप आगे थोड़ी देर बाद में देखेंगे कितनी एयर रह जाती है। हल्की सी भी एयर रहने से दिक्कत हो जाएगी। देख रहे हैं बुलबुले उठ रहे हैं, तो ऐसा लगेगा मेरा हेड गास्केट लीक हो चुका है। पर ये एयर है आपके कूलिंग सिस्टम में, तो इस एयर को अपने को निकालना है। उस निकालने का तरीका बड़ा डिफरेंट है इस गाड़ी में। अगर आप नॉर्मल अभी तक जो भी वीडियो देखी है, खैर क्विड की, क्विड की तो कोई वीडियो ही नहीं है अभी तक, coolant चेंज की कोई वीडियो नहीं है, ये फर्स्ट वीडियो है, एक्सक्लूसिव है। तो अभी तक आपने बाकी गाड़ियों में जो भी coolant चेंज किया होगा, आप कितने भी महारथी क्यों ना हो, मैं आपको बता दूं इस गाड़ी में बहुत डिफरेंट है, बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। तो अभी मैंने ये गाड़ी स्टार्ट की थी, स्टार्ट करने के बाद में जो थोड़ा बहुत coolant लूज़ हुआ था वो मैंने भर दिया। अभी ये मेरा सेकंड डे है, दूसरे दिन जो मैंने मतलब गाड़ी जो है दोबारा उसका coolant अभी मैं निकाल रहा हूँ, ड्रेन करूँगा। इसका कलर देखेंगे आप हल्का सा, हालांकि मैंने पानी भरा था इसमें, उसके बावजूद जो है वो नीला कलर आएगा। क्यों? वो फ्लश होगा अच्छे से, अंदर मिक्स होगा, मिक्स, मिक्स होने के बाद में वो फ्लश होने के बाद में हल्का हल्का देखो कलर रह जाएगा। आपको दिखाऊंगा, सारे कलर बाद में दिखाऊंगा मैं। तो अभी ये सेकंड डे है मेरा और सेकंड डे में मैं coolant जो है अपना बाहर निकाल रहा हूँ। इस तरीके में आपको बताऊंगा। अभी यह इसको वापस टाइट कर देना है, टाइट करने के बाद में फिर coolant भरना है। अब मैं आपको बताऊंगा इसकी हवा कैसे निकालते हैं। आप यहाँ देखेंगे जस्ट आपकी जो फिल्टर हाउसिंग है ना, उसके पीछे में एक स्क्रू जैसा लग रखा है प्लास्टिक का। इसको हल्का सा जो खोलना है, थोड़ा सा खोल के इसको बंद कर देना है वापस। आपको मैं आवाज़ सुनाता हूँ कैसी आवाज़ आएगी हवा निकलने की, बिल्कुल थोड़ी सी, ये क्लिप देखिएगा छोटी सी। तो जैसे ये एयर निकलने की आवाज़ आएगी इसको वापस टाइट कर देना और आप पाएंगे यहाँ पे आपका फिर से दोबारा जो है coolant खाली हो चुका है। तो ये प्रोसेस आपको पाँच छः बार रिपीट करना पड़ेगा, पर खाली यही स्क्रू नहीं है, मतलब खाली यहीं से हवा नहीं निकलेगी। ये देख रहे हैं पूरी बोतल मेरी ऑलमोस्ट खाली हो गई। तो दोबारा अभी इसमें मैं coolant भर रहा हूँ, मतलब इसको पूरा ऊपर तक फिल कर लेना, उसके बाद में फिर हल्का सा मुझे जो है इसको लूज़ करना है, लूज़ करने के बाद में फिर टाइट कर देना है। पर ये प्रोसेस तब तक करते रहना है जब तक यहाँ पे अच्छे से पानी ना निकल जाए, मतलब पानी आना शुरू ना हो जाए, वहाँ स्क्रू के पास में से पानी आना शुरू हो जाएगा, राइट। ये अच्छे से तरीका बताऊंगा आपको, जब मैं एग्जैक्टली coolant डालूंगा गाड़ी में तब आपको एकदम प्यार से समझाऊंगा, एकदम करके भी दिखाऊंगा। तो ये देख रहे हैं हल्का सा मैंने जो है स्क्रू इसको ढीला किया, यहाँ से पानी आना शुरू हो गया। पर यहाँ से फ्लो में पानी आना चाहिए, मतलब बुलबुले नहीं उठने चाहिए यहाँ पे भी। अगर यहाँ पे आप आ, उसको लूज़ भी कर रहे हैं तो यहाँ पे बुलबुले नहीं उठने चाहिए। तो जितनी बार आप उसको लूज़ करेंगे उतनी बार उस, उसके बाद में आपको यहाँ पे पानी भरना है इसके अंदर, जब तक कि वहाँ से स्क्रू के पास में से एकदम फ्लो में पानी आना ना शुरू हो जाए।
उसके बाद में जब मान लो अभी पूरा भर गया है, पूरा एकदम हमारा सही हो गया मामला, एक ये स्क्रू लग रखा है आपका जो अंदर हीटर कोर जा रही है ना उसकी पाइप में, तो इस स्क्रू को ढीला करना है, सेम यहाँ पे भी वो ही प्रोसेस रिपीट करना है। इसको थोड़ा ढीला करेंगे, ये देख रहे हैं बबल्स उठे हल्के हल्के, तो ये एयर निकल रही है आपकी। तो इसको यहाँ से भी एयर निकालनी है मेरे को अपने सिस्टम में से। तो एयर निकालने के बाद में फिर इसको टाइट करना है, उसके बाद में फिर पानी भरना है, तो ये प्रोसेस चलता रहेगा। पर याद रखिएगा अभी मैं सिर्फ फ्लशिंग के लिए ही पानी यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे सिस्टम फ्लश करना है, इसीलिए मैं प्यो-, प्योर वाटर का यूज़ कर रहा हूँ। अदरवाइज़ जब आप coolant डालेंगे, मतलब या फिर नॉर्मल कंडीशंस में गाड़ी में कभी भी प्योर वाटर डाल के, मतलब पूरा एकदम पानी डाल के ही गाड़ी नहीं चलानी। उसके दो रीज़न होते हैं। पहला रीज़न तो ये, जो पानी होता है ना वो भाप बन के उड़ जाता है, क्योंकि उसका बॉइलिंग टेम्परेचर जो है वो बहुत कम रहता है, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड, और इतना में तो आपका इंजन फट से पहुंच जाता है। उसके बाद में वो भाप बन के उड़ना शुरू हो जाता है। तो ये देखिए अभी मैं स्क्रू निकाल रहा हूँ, हल्के हल्के बुलबुले हैं। तो जैसे ही यहाँ पे एकदम फ्लो में पानी होना शुरू हो जाएगा, उसके बाद में मुझे ये प्रोसेस बंद कर देना है और पूरा अपना जो है वो स्क्रू टाइट कर देना है। तो पहला कारण तो आपको मैं बता रहा था कि ये होता है कि, अ, आपका जो वाटर है ना वो उड़ जाएगा, मतलब, अ, इवेपोरेट हो जाएगा। और दूसरा कारण ये होता है वो जंग लगना शुरू हो जाता है coolant में जो है ना वो जंग रोधक जो है बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ होती है उसमें। तो अभी ये प्रोसेस चलता ही रहेगा अपना। दो तरह के प्रोसेस है, मैं बता दिया आपको। एक तो स्क्रू जो लग रखा है आपका प्लास्टिक का है, वो उसको थोड़ा ध्यान से खोलना है, वो टूटना नहीं चाहिए। तो वो लग रखा है आपका फिल्टर के पास में, और दूसरा लग रखा है यहाँ पे हीटर कोर के पास में। इसी से हवा जो है वो निकाली जाती है। अगर आप मैकेनिक हैं, देख रहे हैं, तो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होने वाली है चीज़, क्योंकि यूट्यूब पे अभी नहीं है यार, ये बिल्कुल भी नहीं है वीडियो, service center वाले ही जानते हैं। और मेरी रिक्वेस्ट है यार, अगर आप मतलब गाड़ी जो है ना अपनी वो coolant चेंज करवा रहे हैं, खाली ढाई सौ रुपये का काम है यार, मतलब अगर आप service center में जाके ही करवा लेते हैं तो बहुत बढ़िया है। क्यों, इंजन के साथ में कॉम्प्रोमाइज़ मत करना, कभी मत करना लाइफ में। तो अभी ये मेरा थर्ड डे है, अभी दोबारा मैं इसको coolant को फ्लश कर रहा हूँ और आप देख रहे हैं यहाँ पे पानी, मतलब फिर वही प्रोसेस मुझे रिपीट करना है, फिर स्क्रू ढीला करूँगा, हल्की सी हवा निकलेगी, टाइट करूँगा, यहाँ से पानी जो है निकलना शुरू करेगा। ये पूरा प्रोसेस चलता रहेगा मेरा जब तक मैं फ्लशिंग करता रहूँगा, राइट। तो याद रखिएगा, इसके बाद में जब मैं भर रहा हूँ ना रेडिएटर कैप जो है, मतलब जहाँ पे पानी भर रहा हूँ, उससे पहले ही मैंने रेडिएटर जो है ना वो बंद कर दिया है अपना, नीचे से जो होस पाइप थी वहाँ से भी रिफिट कर दिया मैंने ऑलरेडी। तो अभी ये देखिए, ये रिफिट करके ही दोबारा ही खोल रहा हूँ इसको। ये नेक्स्ट डे मेरा अभी फोर्थ टाइम है, चौथी बार इसको मैं निकाल रहा हूँ और अभी चौथी बार निकालने के बाद में ऑलमोस्ट ये पानी ही निकल रहा है, हल्का सा कलर है इसमें। उसके बाद मैं ये रिफिट कर दिया इसको, इसकी बात कर रहा था मैं, इसको दोबारा जो है ना रिफिट कर देना। ये फिफ्थ डे है मेरा, पाँचवें दिन में प्योर वाटर निकला है एकदम, मतलब बिल्कुल साफ पानी। अभी कहने का मतलब ये मेरा coolant एकदम फ्लश हो चुका है। तो अब हम गाड़ी में डालेंगे coolant, तो उसके लिए चाहिए मेरे को एक बकेट जिसमें coolant मिक्स कर सकूँ, एक चाहिए मुझे फनल जो ऑलरेडी मैंने बना रखी है, एक चाहिए coolant का डिब्बा, और एक चाहिए ये आर ओ वाटर मैंने यूज़ किया, आपके पास में डिस्टिल्ड वाटर हो वो भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देखने में ग्रीन लग रहा है पर ये अंदर से नीला ही है coolant, और अच्छी कंपनी का है, गोल्डन क्रूज़र का है, इंडियन मेड है।
तो अच्छा coolant है ये, एक लीटर जो है ना, ये चार लीटर बनाता है, वन इस टू फोर की रेशो है इसकी, मतलब तीन लीटर पानी डालना पड़ेगा इसमें, तो ये टोटल चार लीटर बन जाएगा। तो इसको कैप को खोल लेते हैं, खोलने के बाद में अपन जो है वो इसके बकेट में डाल देंगे। बकेट में डालने के बाद में मिक्स करने का तरीका आपको बताता हूँ मैं, क्योंकि आपको नाप के डालना है, बिल्कुल एकदम रेशो में डालना है। तो उसके लिए क्या करेंगे आप, ये जो आपने अभी coolant का डिब्बा खाली किया ना, इसकी तो हमने नपाई कर ही रखी है, एक लीटर मेरा ऑलरेडी बकेट में हो गया, अभी एक लीटर मैं इसमें भरूंगा पानी। तो पानी भरने के बाद में फिर नाप के डालूंगा, ठीक है। तो ये पूरा जो आर ओ वाटर ले रखा है मैंने, तो अभी फनल के साथ में इसमें डिब्बे में डाल रहा हूँ। तो डिब्बे में क्या है ना, मेरे को नापने के लिए आसानी हो जाएगी। तो ये सेम ऐसे ही करके मुझे पूरा जो डिब्बा है उसमें पानी भर के उसके बाद में coolant में मिक्स करना है। तो ये टोटल जो है, हालांकि चार लीटर बनाता है, मैंने साढ़े तीन लीटर ही बनाया है, ज़्यादा मतलब मिक्स नहीं किया है, मुझे थोड़ा डाउट हो रहा था इन पर। हालांकि जो कंपनी मैन्युफैक्चरर जो है वो रिकमेंड करता है उसी हिसाब से ही आपको चलना चाहिए। तो अभी मेरा जो है coolant ऑलमोस्ट मिक्स हो चुका है सारा, ये दो तीन बार जो है उसमें पानी डाल के इसमें मिक्स कर चुका हूँ मैं। तो इसके बाद में अपन जो है वो प्रोसेस करेंगे शुरू अपना coolant जो है उसको फिलिंग करने का। आप देख रहे हैं कितना गाढ़ा नीला कलर आ रहा है इसका, मतलब एकदम गाढ़ा टाइप, एकदम मस्त नीला कलर हो गया है इसका। ऐसा लग रहा है जैसे वो घर में आंगन लीपते हैं ना, उसका कलर हो चुका है। तो अभी मैं coolant जो है उसमें डालना शुरू करूँगा, पर मुझे ध्यान ये रखना है बिल्कुल स्लोली स्लोली डालना है। आपको लगेगा कि ये भर गया है, पर भरा नहीं होता है, वो एयर रहती है अंदर, तो इसलिए धीरे धीरे उसको डालेंगे ना तो बहुत अच्छा रहेगा। प्यार प्यार से उसको coolant को अंदर भरने की कोशिश कीजिएगा। तो ये अभी मैंने कोई एयर वेयर सिस्टम से निकाली नहीं है, खाली मैं coolant ही इसमें भर रहा हूँ और जितनी देर तक इसमें भर पाऊँगा, मतलब बिना एयर निकाले, तब तक मुझे इसमें भरते रहना है, हल्का हल्के धीरे धीरे बड़े प्यार से, सो that कि मतलब क्या है ना, जितना आप जल्दी करोगे उतनी एयर सिस्टम में एकमुलेट होगी और आपको निकालना हो जाएगा बहुत मुश्किल। तो ये ऑलमोस्ट अभी मेरा एक डिब्बा इसमें गया है। तो अभी इसके बाद में अपने को क्या करना है, जहाँ तक भर पाए तब वहाँ तक मेरे को इसको भरना है। तो अभी भरे जा रहा हूँ मैं, अभी तक मेरे सिस्टम में से कोई एयर नहीं निकाली है। ये मैं आपको इसलिए अनकट दिखा रहा हूँ क्योंकि दिखाना बहुत ज़रूरी है और क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी मेरा ये ऊपर तक ऑलमोस्ट फिल हो चुका है, ठीक है, यहाँ तक मैं इसको फिल कर लेता हूँ। फिल करने के बाद में मुझे जो है वो सिस्टम से एयर निकालना शुरू करनी है। तो सिस्टम में एयर निकालने के लिए सबसे पहले जो है ना वो आपका एयर फिल्टर की हाउसिंग है, इसी स्क्रू को ढीला करना है। ये देख रहे हैं फुस की साउंड आएगी, मतलब आपकी हवा निकल रही है वहाँ से, जो आपके कूलिंग सिस्टम में हवा है वो निकल रही है। तो इसी तरीके से आपको एयर निकालनी है जब तक, उसके बाद में पानी भरते रहना है इसमें, तब तक ये प्रोसेस करते रहना है, मतलब तब तक ये प्रोसेस चलता रहेगा जब तक कि इस स्क्रू में से मेरा जो coolant है वो सही तरीके से एकदम स्ट्रीमलाइन फ्लो में निकलना ना शुरू हो जाए। याद रखिएगा ये जो स्क्रू आपको मैंने बताया ना, इसको यार पूरा निकालना मत बाहर, हल्का सा ही खोल के उसके बाद में बंद कर देना, क्योंकि आपको फिर वापस चढ़ाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इसकी लोकेशन बड़ी गंदी टाइप की है। तो इसको हल्का सा धीरे से ऐसे खोलिए, बिल्कुल हल्के हाथ से। जब आपको लगे कि एयर निकल गई है उसके बाद में इसको वहीं पे टाइट कर दीजिए। और ध्यान ये रखना है कि इसको अगर निकाल दिया ना आपने तो आपको वापस लगाना बड़ा मुश्किल सा हो जाएगा और इसको ओवर टाइट नहीं करना है बिल्कुल भी। प्लास्टिक का है, टूटने का इसका डर रहता है। तो ये सारा प्रोसेस मेरा कम्प्लीटली चलता रहेगा, उस टाइम तक चलता रहेगा जब तक कि मेरा coolant का जो लेवल है यहाँ पे ऊपर तक भर ना जाए और एयर मेरी जो है वो बिल्कुल निकल ना जाए। वो मुझे पता कैसे चलेगा? पता ऐसे चलेगा कि अभी मेरा coolant एकदम फिल है और वहाँ पे जो है जब मैं इसको ढीला करूँगा स्क्रू को तो यहाँ पे coolant एकदम फ्लो में निकलना शुरू कर देगा। मतलब एकदम बढ़िया जैसे धार होती है ना, उस धार से निकलना शुरू कर देगा। तो ये हल्के हाथ से मुझे देखना है, अभी बिल्कुल नहीं निकल रहा है, मतलब एयर है सिस्टम के अंदर। तो ये बिल्कुल भी जो है ना एयर रहने नहीं देनी है। अगर आपने एयर रहने दी, सबसे बड़ी समस्या आपकी गाड़ी में आएगी ओवर हीटिंग की। और ओवर हीटिंग से आपको सर मैं बता दूं, ये समझ लो आपका इंजन यार ढाई सौ रुपये बचाने के चक्कर में ना एकदम सत्यानाश हो जाएगी। इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ इसको service center में ही करवाएंगे तो बहुत ही बढ़िया रहेगा, क्योंकि दो सौ चालीस रुपये समथिंग शायद उनका इसका coolant चेंज करने का चार्जेस है, तो उतने में यार कुछ बिगड़ता नहीं है अपना, राइट। क्यों अभी देख रहे हैं जैसे हल्का सा स्ट्रीमलाइन coolant निकलना शुरू हुआ, मतलब जो मेरी एयर है सिस्टम से निकल गई है, ऑलमोस्ट निकल गई है, पर मुझे रिकन्फर्म करना है इसको दोबारा भर के फिर दोबारा मैं खोलूँगा। अभी दोबारा खोल के जैसे हल्का सा हल्के हाथ से, पूरा नहीं खोलना है, थोड़ा सा हल्का सा खोलूँगा, जैसे ही मुझे लगेगा अरे वाह बहुत बढ़िया, coolant एकदम स्ट्रीमलाइन निकलना शुरू हो गया, मतलब मेरा कहने का एयर सिस्टम में से मेरी निकल चुकी है एकदम। अब इसको दोबारा भर दूंगा, दोबारा भरने के बाद में जो दूसरे स्क्रू की बारी आएगी, इसको पूरा फिल कर दिया, अब इसकी बारी आएगी। सेम इसमें भी वही प्रोसेस रिपीट करना है। यही इसमें ज़्यादा खेल नहीं है, मतलब ये दो चीज़ें ही बेसिक हैं, पर मैक्सिमम मैकेनिक्स को बाहर में पता नहीं है। मैकेनिक तो क्या यार ऑलमोस्ट काफ़ी बंदों को पता नहीं है, क्योंकि आपने आज तक जो वीडियोस देखी हैं वो वीडियोस आपने देखी हैं नॉर्मल गाड़ियाँ, जैसे मारुति हो गई, हुंडई हो गई, इन गाड़ियों का coolant चेंज करने का देखा है। अगर किसी को डस्टर का नॉलेज होना तो डस्टर में भी सेम प्रोसेस ही जो है वो किया जाता है। रेनो की काफ़ी गाड़ियाँ हैं जिनमें यही प्रोसेस जो है coolant चेंज करने के लिए यूज़ किया जाता है, राइट। अभी देखना मैं यहाँ पे coolant भर रहा हूँ और वहाँ पे बुलबुले निकल रहे हैं हल्के हल्के, मतलब मेरी सिस्टम में एयर है, ये बिल्कुल नहीं रहने देनी है। अगर हल्की फुल्की भी एयर रहेगी ना, ये देखो जब तक मैं coolant उधर डाल ही रहा हूँ, मैं दिखा नहीं पा रहा हूँ आपको कैमरे में, तो जब तक ये पूरी तरह से बिल्कुल एकदम स्ट्रीम लाइन होके एक धार में पानी निकलना ना शुरू हो जाए, तब तक आपको इसमें से एयर निकालते ही रहना है, आपको ये प्रोसेस रिपीट करना पड़ेगा। तो अब ये एकदम स्ट्रीमलाइन हो चुका है, एकदम धार जो है वो बढ़िया हो चुकी है, मतलब हमारे सिस्टम में से जो है वो एयर निकल चुकी है। तो यहाँ पे अभी वापस coolant भर दूंगा एकदम टॉप लेवल तक, और उसके बाद में मतलब अपना काम हो जाएगा फिट। पर एक बार रीचेक करना है आपको, डालने के बाद में दोबारा रीचेक करना है कि एकदम सही है कि नहीं, क्योंकि श्योरिटी होना बहुत ज़रूरी है। तो अभी एकदम सही तरीके से निकल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अभी इसको फर्स्ट क्लास बंद कर देंगे, एकदम एयर टाइट कर देंगे, coolant का लेवल फिल कर देंगे। जो मेरा रिजर्वायर था वो मैंने बार बार चेंज नहीं किया था, मैं आपको बता दूं, जितनी बार मैंने फ्लश किया था ना उतनी बार इसको चेंज नहीं किया था। अभी लास्ट में जब हम coolant डाल रहे हैं तो इसको मैक्सिमम से थोड़ा सा नीचे तक भरना है, पूरा ऊपर तक नहीं भरना है, ताकि इसको एक्सपेंशन की थोड़ी जगह मिले। वापस अपनी जितनी भी पाइपें थी उनको वापस लगा देना है, एकदम रिफिट कर देना है, पूरा एकदम सिस्टम चेक कर लेना ओके है कि नहीं।
आपकी रेडिएटर की कैप जो है वो एकदम नाइस एंड टाइट जो है वो एकदम होनी चाहिए, बंद होनी चाहिए। फिर आपको चेक करना है सिस्टम में कोई लीकेज तो नहीं है। यहाँ पे आपको एक बार देखना है इसको स्क्रू के पास में, उसके बाद में दूसरे स्क्रू के पास में देखना है कि कहीं लीकेज तो नहीं है। गाड़ी के नीचे देखना है आपको, नीचे में कोई लीकेज तो नहीं है। यहाँ पे रेडिएटर के पास में कोई लीकेज तो नहीं है। हल्का फुल्का भी coolant कहीं से लीक नहीं करना चाहिए, नहीं तो आपकी गाड़ी में नुकसान हो जाएगा बहुत। स्पेशली जो आपका फ्लोर है ना नीचे का साफ होना चाहिए, एकदम सूखा होना चाहिए, तो आपको पता चल जाता है कि हल्की फुल्की दो चार बूंदें भी गिर रही हैं कि नहीं गिर रही हैं, कहाँ। तो सर इतना सब करने के बाद में आपको आ जाना गाड़ी के अंदर। आपने अपनी जो coolant की कैप है, एक बार मैं रिमाइंड करवा देता हूँ आपको, coolant की कैप आपने एकदम टाइट कर दी है। Coolant लेवल मेरा एकदम ऊपर तक फिल है, राइट, टॉप तक फिल है। एयर मैंने सारी उसकी निकाल दी है। रेडिएटर होज जो था मेरा नीचे वाला बॉटम वाला, उसको मैंने अच्छे से फिट कर दिया है। प्लस जो मेरा coolant रिजर्वायर है, जो डब्बा था, उसको अच्छे से फिल करके, टॉप तक फिल नहीं करना है, जहाँ तक बताया था मैंने वहीं तक फिल करके उसके बाद में उसको अच्छे से फिक्स कर देना है। सारी पाइपें वापस जोड़ देनी है। लीकेज मैंने चेक कर लिया है, कहीं से हल्की फुल्की भी लीकेज नहीं है। ये सब करने के बाद में आपको गाड़ी के अंदर आ जाना है। अंदर आने के बाद में आपको गाड़ी करनी है स्टार्ट, राइट। स्टार्ट कर दिया मैंने। स्टार्ट करने के बाद में आपको इधर में यहाँ पे जो ये वाला है हीटर वाला, आपको फुल हीट पे कर देना है, एकदम रेड पे। और उसके बाद में जो नॉब है आपकी एयर सर्कुलेशन की, इसको कर देना बाहर की तरफ, बाहर की हवा अंदर। और आपका जो फैन है वो फैन कर देना ऑन। फैन ऑन करने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे एयर फील करनी है, एकदम गर्म हवा आनी चाहिए। हालांकि पाँच, चार पाँच मिनट लगेंगे, चार पाँच मिनट लगने के बाद में यहाँ पे एकदम गर्म हवा आनी चाहिए। अगर यहाँ पे गर्म हवा नहीं आ रही है, मतलब आपके सिस्टम में कहीं पे लीकेज है एयर की, वहाँ पे एयर कॉम्प्लेट हो रखी है। तो यहाँ पे गर्म हवा फील होनी चाहिए मेरे को अच्छी खासी। और स्पेशली जब मेरी गाड़ी ठीक ठाक गर्म हो जाए तब तो बिल्कुल एकदम जलती हुई गर्म हवा देनी चाहिए यहाँ पे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको याद रखना है, यहाँ पे कोई चेक इंजन लाइट जो coolant वाली आती है ना, coolant टेम्परेचर सेंसर वाली लाइट, यहाँ पे ब्लिंक नहीं करनी चाहिए बिल्कुल भी। अगर ये ब्लिंक कर रही है मतलब आपकी गाड़ी ओवरहीट हो रही है। तो अगर मान लो ये सारी कंडीशन फुलफिल हो गई, यहाँ पे गर्म हवा भी आ रही है एकदम फर्स्ट क्लास, यहाँ पे मेरी कोई लाइट भी नहीं आ रही है, मेरे को गाड़ी कितनी देर तक स्टार्ट रखनी है, जो मेरा रेडिएटर फैन है वो कम से कम दो बार ऑन हो जाए। एक बार ऑन होगा सही है, उसके बाद में थोड़ी देर बाद में फिर ऑन होगा, दो बार जब ऑन हो जाएगा उसके बाद में मुझे अपनी गाड़ी जो है वो कर देनी है बंद, ठीक है। तो ये सब आपको कर लेना है। करने के बाद में आपकी गाड़ी ओके है, आप इसको आराम से चला सकते हैं। आपका coolant का जो लेवल है एकदम फिल हो चुका है, coolant आपका दोबारा फिल हो चुका है। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो डालूंगा अभी मैं, उसके काम चल रहा है मेरा। तो मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।